Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 am to 1 pm to the given WhatsApp number and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission.
अब हम समझते हैं वाई डू वी स्नीज, हम छींकते क्यों हैं। हमारी एयर में बहुत सारी गैसेस, गैसेस के अलावा हमारे अनवांटेड पार्टिकल्स भी होते हैं, जैसे स्मोक, डस्ट, पॉलेंस एक्सेट्रा, जो हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। जब भी एयर को इनहेल करते हैं, ये जो पार्टिकल्स जो हैं, हार्मफुल पार्टिकल्स जो ट्रैप हो जाते हैं हमारे नेज़ल कैविटी में, जो हेयर प्रेजेंट है वहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं। कई बार क्या होता है, यहाँ पे ट्रैप नहीं होते और अंदर की तरफ चले जाते हैं इन द नेज़ल कैविटी। इसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पे इरिटेशन होने लगता है। इरिटेशन होने की वजह से क्या होगा, आपके नाक में इरिटेशन होगा और छींक आएगी। ये इरिटेशन इसलिए हो रही थी क्योंकि फॉरेन पार्टिकल्स आपके अंदर चले गए, आपके इरिटेशन होगी और आप छींक देंगे। और छींकने से क्या होगा, आप जब आप छींकेंगे तो जितने भी फॉरेन पार्टिकल्स थे, अनवांटेड पार्टिकल्स थे, वो बाहर आ जाएँगे। इसीलिए कहते हैं छींकते टाइम हमेशा आपके नोज़ को कवर करके रखिए, ताकि आपके फॉरेन पार्टिकल्स जो बाहर निकाल रहे हैं छींकते टाइम और कोई बंदा इनहेल ना कर सके। और इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से ये होता है कि dust free clean air enters your body, आपकी बॉडी में डस्ट फ्री एयर एंटर करती है, जाती है। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड। आपने बहुत बार सुना होगा, हर कोई करता है योगा करो, प्राणायाम करो। इसका लॉजिक है, लॉजिक ये है कि आप जब प्राणायाम करते हो तो आपके लंग्स की जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज़ होती है। आपकी लंग्स की कैपेसिटी इंक्रीज़ होगी होगी तो क्या होगा, वो ज़्यादा ऑक्सीजन ले पाएँगे, ज़्यादा ऑक्सीजन सप्लाई कर पाएँगे, अल्टीमेटली उससे ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। इसलिए कहा जाता है कि प्राणायाम कीजिए, योगा कीजिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए। ये हमने पढ़ लिया breathing system in human beings. अब हम बात करेंगे breathing other animals. Different organisms में डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं for the exchange of carbon, oxygen and carbon dioxide. Human beings में होता है लंग्स में। इसी तरह से कुछ और एनिमल्स हैं जैसे lions, cow, goat, frogs, lizard, snakes, in birds, इनके पास भी लंग्स है। इन, इनमें भी exchange of gases through lungs होते हैं। कुछ स्मॉलर ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कॉकरोच, अर्थवर्म, मॉस्किटोज, इनके पास लंग्स नहीं है। तो आपने पहले भी पढ़ा है कि फिशेस जो है फिश ऑक्सीजन कैसे लेती हैं, गिल्स की मदद से। उसी तरह से अर्थवर्म्स ऑक्सीजन कैसे लेता है, कैसे गैसेस का एक्सचेंज करते हैं अपनी मॉइस्ट एयर स्किन से। और इंसेक्ट्स में होते हैं spiracles for the exchange of gases. इसी को हम डिटेल में पढ़ते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं कॉकरोच को। कॉकरोच में क्या होता है? कॉकरोच के पास लंग्स नहीं होते हैं। लंग्स नहीं क्या होता है, भगवान ने इनको दिया है, नेचर ने इनको क्या दिया है, इनके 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 बॉडी पे होते हैं स्मॉल ओपनिंग्स। ये ओपनिंग्स को हम क्या कहते हैं? स्पायरिकल्स। छोटी छोटी ओपनिंग्स होती हैं इनकी बॉडी में, अंदर एयर ट्यूब्स भी होती हैं जिसको हम ट्रैकिया कहते हैं। यहाँ पे बहुत सारी एयर ट्यूब्स हैं जिसको हम ट्रैकिया कहते हैं फॉर गैस एक्सचेंज। अब होगा क्या, ऑक्सीजन कहाँ से अंदर आएगी? स्पायरिकल्स से अंदर आएगी। छोटी छोटी ओपनिंग्स हैं बॉडी में, ऑक्सीजन रिच एयर आ गई बॉडी में थ्रू स्पायरिकल्स, स्पायरिकल्स से जाएगी ट्रैकियल ट्यूब से, फिर वहाँ से जाएगी सेल में जाएगी, और सेल में जाएगी तो वहाँ पे होगी रेस्पिरेशन, और वहाँ से क्या रिलीज हुई? कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ। ये ट्रैकियल ट्यूब्स में जाएगी और फिर ट्यूब्स से बाहर आएगी, स्पायरिकल्स से मदद से ये बाहर आ जाएगी। ये जो ट्रेकिया है जिसको एयर ट्यूब्स कहते हैं, वो they are found only in insects, not in any other group of animals. Okay, सबसे पहले क्या हुआ, ऑक्सीजन रिच एयर बॉडी के अंदर गई स्पायरिकल्स के थ्रू। स्पायरिकल्स क्या है? छोटे छोटे होल्स, ओपनिंग्स हैं, हो ओपनिंग्स होते हैं स्पायरिकल्स से कहाँ, स्पायरिकल से एयर कहाँ गई? ट्रैकियल ट्यूब्स में जाती है। ट्रैकियल ट्यूब्स से कहाँ दे दिया? बॉडी सेल्स को दे दिया। बॉडी सेल्स से में क्या हुआ? रेस्पिरेशन, और इसके दौरान क्या बना? कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी बनी। अब एनर्जी तो बॉडी यूटिलाइज कर लेती है, कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस हुई वो बॉडी सेल्स में थी, वहाँ बॉडी सेल्स से कहाँ ट्रैकियल ट्यूब्स में गई, और जैसे ऑक्सीजन आई उसी रास्ते से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाए, ट्रैकियल ट्यूब से स्पायरिकल्स में गए और एक्सपेल्ड आउट, बाहर की तरफ फेंक दी कॉकरोच ने। Simple. Now let's move forward. Earthworm के बारे में बात करते हैं। अर्थवॉर्म जो ब्रीथ करते हैं अपने स्किन के थ्रू, उसके आपने स्किन दिए होगी, मॉइस्ट सी स्किन होती है, जैसे बोल, जिसको बोलते हैं चिपचिपी से स्लाइमी होता है टचिंग में, इसलिए आपको अर्थवॉर्म को छूना पसंद भी नहीं होता है। जो इसकी जो स्किन होती है बहुत मॉइस्ट और स्लाइमी होते हैं, इसमें इसका आसानी से गैसेस पास हो जाती हैं, इसमें कुछ चक्कर ही नहीं है, ये सीधे ही अंदर चली जाती है। ये सारा सिंपल हो गया। ऑक्सीजन कैसे एब्जॉर्ब होती है? स्किन से एब्जॉर्ब हो गई, स्किन से अंदर जाएगी ब्लड में, ब्लड जो है ट्रांसपोर्ट कर दे हर एक सेल को, और सेल में क्या होगा? रेस्पिरेशन, वहाँ पे एनर्जी रिलीज हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस हुआ वापस आएगी, स्किन के थ्रू ही बाहर आ जाएगी।
यहाँ पे गैस एक्सचेंज कैसे होता है? स्किन के थ्रू। मूविंग फॉरवर्ड, अब बात करते हैं फ्रॉग्स की। फ्रॉग्स के पास पेयर ऑफ लंग्स है ह्यूमन बींग्स की तरह, ये ह्यूमन बींग्स की तरह भी ब्रीथ कर सकते हैं। फ्रॉग की स्किन भी जो है वैसी है होती है जैसे अर्थवॉर्म की होती है, चिपचिपी, मॉइस्ट एंड स्लिपरी। इसकी फ्रॉग जो है वो स्किन के थ्रू भी ब्रीथ कर सकते हैं। और आगे की प्रोसेस सेम है, ऑक्सीजन अंदर जाएगी, ब्लड के थ्रू सेल्स में जाएगी और वहाँ पे रेस्पिरेशन, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर होगा और एक्सहेलेशन होगा। Okay, now move forward. Fishes के बारे में बात करते हैं। फिशेस के बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं। फिशेस अंडर द वाटर रहते हैं। फिश जो you utilise करती है उस ऑक्सीजन को यूटिलाइज करती है जो वाटर में प्रेजेंट है, जो डिसॉल्व होती है वाटर में, उसको लेने के लिए which is dissolve in water. Fish में प्रेजेंट होते हैं गिल्स, स्पेशल गिल्स प्रेजेंट हैं। गिल्स की मदद से फिश जो है ट्रैप कर पाती है ऑक्सीजन को प्रेजेंट है। फिर वही होता है, कहाँ से कहाँ जाएगी, ब्लड, ब्लड में जाएगी, ब्लड से सेल में, सेल में रेस्पिरेशन, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा ड्यूरिंग रेस्पिरेशन और गिल्स के थ्रू ही बाहर आ जाएगी, एक्सेल हो जाएगी। इन्हीं गिल्स से एयर अंदर, ऑक्सीजन अंदर आती है और कार्बन डाइऑक्साइड भी बाहर आती है। आगे बढ़ते हैं डॉल्फिन एंड व्हेल्स की। आप देखिए डॉल्फिन और व्हेल्स भी पानी में रहते हैं, लेकिन इनके पास गिल्स नहीं होते हैं। इनके पास गिल्स नहीं होते, ब्रीदिंग कैसे होते हैं, तो ऑक्सीजन कैसे लेंगे? डॉल्फिन और व्हेल्स के ऊपर हेड के ऊपर प्रेजेंट होता है होल, इसको बोलते हैं ब्लो होल और इसको बोलते हैं नॉस्ट्रिल। इससे ये लोग ऑक्सीजन ले पाते हैं, एयर से ऑक्सीजन लेते हैं। डॉल्फिन और व्हेल जो है बार बार पानी के ऊपर आती हैं। इस तरह आपने बहुत सारी पिक्चर और वीडियो में देखा, पानी के ऊपर क्यों आती हैं? ये पानी के ऊपर इसलिए आती हैं क्योंकि इनको ऑक्सीजन चाहिए, क्योंकि इनके पास गिल्स नहीं है। अगर गिल्स होते वो अंदर पानी के अंदर वाला ऑक्सीजन ले सकती थी, पर वो गिल्स नहीं है इसलिए वो ऊपर आती है। हवा में जो ऑक्सीजन होता है उसको ब्रीथ करती है ये ब्लो होल्स की मदद से। ओके, इन ब्लो होल्स की मदद से ब्रीथ ये करती हैं breathing. Okay, let's move forward. ये था ब्रीदिंग इन अदर एनिमल्स। अब छोटा सा टॉपिक और है, प्लांट रेस्पिरेशन है, जो फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। प्लांट कहते हैं रेस्पिराइट रेस्पिरेशन करते हैं। फोटोसिंथेसिस के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं। डे लाइट में जब सनलाइट होती है, प्लांट्स जो है कार्बन डाइऑक्साइड यूटिलाइज करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं और बनाते हैं कार्बोहाइड्रेट्स फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से। प्लांट्स जो है वो रेस्पिरेशन भी करते हैं। प्लांट्स को भी तो एनर्जी चाहिए, इन्हीं रेस्पिरेशन के लिए प्लांट्स को भी चाहिए ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन का इंटेक करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं।
Like living other living organism, plants also respires for that survival. They also take in oxygen from the air and give out carbon dioxide. और सेल्स में वही होता है जो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, carbon dioxide and water. Aerobic respiration के प्रोडक्ट बनते हैं, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर बन जा जाता है और एनर्जी रिलीज हो जाती है। प्लांट्स भी ऐसे ही रेस्पायर करते हैं, ऑक्सीजन लेते लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। देखिए प्लांट्स में डिफरेंट पार्ट्स जो हैं इंडिविजुअली डिपेंडेंटली ऑक्सीजन को ले सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छो छोड़ सकते हैं। In plants, each part can independently take in oxygen from the air and give out carbon dioxide. आपने देखा जो लीव्स में पहले भी आप पढ़ा है आपने, टाइनी पोर्स होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसको हम स्टोमेटा कहते हैं। स्टोमेटा से होती है होती है exchange of oxygen and carbon dioxide. Leaves कैसे एक्सचेंज करते हैं? स्टोमेटा की मदद से। उसी तरह से स्टेम में प्रेस प्रेजेंट होते हैं लेटिन सेल्स जिसमें exchange of respiratory gases exchange होती हैं। रूट्स में क्या होती है, सॉइल में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है उसको ट्रैप कर लेते हैं। इसीलिए हमने कहा है कि पार्ट्स के प्लांट के जो अलग अलग पार्ट्स जो है इंडिपेंडेंटली अलग अलग गैसेस एक्सचेंज कर लेते हैं। जैसे कुछ कुछ लेंटिसेल्स के थ्रू रूट जो है, रूट्स के सेल्स से सॉइल पार्टिकल्स से ऑक्सीजन ले रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, देखिए एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट समझते हैं। हमें पता है फोटोसिंथेसिस सिर्फ डे टाइम में जब सनलाइट होती है, डे टाइम में फोटोसिंथेसिस के दौरान क्या होता है, प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड ले रही है, ऑक्सीजन छोड़ रही है, लेकिन side by side simultaneously respiration भी हो रही है प्लांट्स में, ऑक्सीजन भी ले रही है और कार्बन डाइऑक्साइड भी छोड़ रही है। ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का बैलेंस जो मेंटेन रहता है। रेस्पिरेशन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ी उसी को फोटोसिंथेसिस में यूज़ कर लेती है, ऑक्सीजन जो छोड़ रहा है उस रेस्पिरेशन के दौरान उसको यूज़ कर लेता है। ये जो बैलेंस है वो बना रहता है। लेकिन रात के टाइम क्या हो, क्या होता है, रात के टाइम फोटोसिंथेसिस नहीं होती है, राइट, सिर्फ रेस्पिरेशन होती है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस सनलाइट के प्रेजेंस में होती है तो रात को सिर्फ रेस्पिरेशन ही होता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा है और ऑक्सीजन ले रहा है। इसलिए सुना होगा कि रात के टाइम पेड़ के नीचे नहीं सोते।
Why you should not sleep under a tree at night? क्यों? क्यों रात के टाइम फोटोसिंथेसिस नहीं हो रही? तो अगर फोटोसिंथेसिस होती तो ऑक्सीजन आपको मिलती रहती है। रात को क्या होता है, ऑक्सीजन लिए जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है, उससे आपको क्या है, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी होगी, सफोकेशन होगी, आपको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और आपको लगेगा कि ये ट्री हॉन्टेड है, क्योंकि पहले कहा जाता है कि पेड़ के नीचे भूत है। एक्चुअली भूत नहीं होता है, लेकिन वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है तो उसकी वजह से आपको, आप ब्रीथ कर रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड, इसलिए सफोकेशन हुआ, डिफ़िकल्टी होती है ब्रीदिंग, इसलिए रात के टाइम पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए। All living organism need to respire to get the energy needed for survival. Right, respiration बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस है सर्वाइवल के लिए, क्योंकि इसी से मिलती है एनर्जी और सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिजम्स रेस्पायर करते हैं।